बिहार के साढ़े तीन लाख नियोजित शिक्षकों और पुस्तकालय अध्यक्षों के लिए एक बड़ी खबर। बिहार के नियोजित शिक्षकों के लिए वेतन निर्धारण को लेकर ऑनलाइन कैलकुलेटर हुआ तैयार और फरवरी से मिलेगा नए वेतन वृद्धि का लाभ। और बिहार में सभी पंचायतों के वार्ड क्षेत्रों में वार्ड सचिवों के बहाली को लेकर सरकार ने दिया आदेश। और दूसरी ओर बिहार के पुराने वार्ड सचिवों के द्वारा पटना गर्दनी बाग में धरना है जारी और आठ हजार तीन सौ छियासी शारीरिक शिक्षा अनुदेशकों की नियुक्ति की अधिसूचना हुई जारी। और बता दें कि रजिस्ट्रेशन कराने के बावजूद एक लाख छात्रों ने नहीं भरा है परीक्षा फॉर्म, मैट्रिक परीक्षा फॉर्म। और तीन आतंकियों को उम्र कैद, पांच को दस दस साल की सजा। चुनाव सुधार और विवाह से जुड़ा बिल अगले सप्ताह। मेटा ने जासूसी करने वाली सात कंपनियों को किया ब्लॉक। महिला शराबबंदी अभियान में बढ़ चढ़कर हिस्सा ले, बिहार के मुख्यमंत्री Nitish kumar बोले। सोलह हजार युवाओं को दस दस लाख का लोन मंजूर। बैंक हड़ताल से बीस हजार करोड़ का कारोबार हुआ प्रभावित। छोटी योजनाओं से एक दशमलव दो जीरो लाख हेक्टेयर की होगी सिंचाई। मनीरंजन ने मॉल में दो समेत पांच दुकानें खरीदी। और कमला नदी पर बराज का निर्माण हुआ शुरू। अरबी फारसी विश्वविद्यालय के कुलपति ने दिया इस्तीफा। ओमिक्रॉन ने भारत की चिंता और बढ़ाई, यूरोप में ज्यादा इसका असर। सब रजिस्ट्रार के ठिकानों से साठ लाख नगद हुआ बरामद। नमस्कार, मैं हूं आपके साथ सुनील बॉबी और आप इस समय देख रहे हैं कार्यक्रम सुबह सवेरे। सुबह सवेरे में हम खबरों को लेते हैं अखबारों के पन्नों से। अखबारों में क्या छपा है और क्या है आपके लिए काम की खबरें तमाम। तो आज खबरों को बताने के से पहले आपसे आग्रह है कि अगर हमारे इस वीडियो को फेसबुक पेज पर देख रहे हैं तो फेसबुक पेज को लाइक कर ले, यूट्यूब चैनल पर देख रहे हैं तो यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर ले और वीडियो पसंद आए तो लाइक जरूर करिएगा। <coughs> चलिए खबरों की सिलसिला हम शुरू करते हैं। सुबह सवेरे में हम खबरें सबसे पहले हम लेते हैं बिहार के नियोजित शिक्षकों और पुस्तकालय अध्यक्षों के लिए। लंबे अरसे से मांग नियोजित शिक्षकों के द्वारा किया जाता आ रहा है वेतन वृद्धि को लेकर। जैसा कि आप जानते हैं कि नियोजित शिक्षक ने पिछले साल हड़ताल किया था राजकर्मी की दर्जा को लेकर, लेकिन राजकर्मी की दर्जा तो खैर नहीं मिल पाया, लेकिन पंद्रह प्रतिशत वेतन वृद्धि का ऐलान एक साल पूर्व ही कर दिया गया था और अब इसका लाभ फरवरी दो हज़ार बाईस से मिलना शुरू हो जाएगा। इसके लिए विभाग ने पे फिक्सेशन यानी वेतन निर्धारण को लेकर कैलकुलेटर की तैयारी की है, जिसका निरीक्षण भी कर लिया गया है। प्रेजेंटेशन बीते दिन वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के माध्यम से जुड़े सभी जिला शिक्षा पदाधिकारी और जिला कार्यक्रम पदाधिकारी स्थापना के समक्ष किया गया और कुछ त्रुटि रह गई है जिसको भी पूर्ण कर लिया जाएगा। जिलों से प्राप्त सूचना के अनुसार बताया गया है कि जिला ने भी कहा है कि शीघ्र ही हम वेतन निर्धारण कर और पे फिक्सेशन कर, यानी कि वेतन निर्धारण करने के लिए आपको सेवा पुस्तिका का भी संधारण कर दिया, करा दिया जाएगा शीघ्रता के साथ। यानी कि कुल मिलाकर बिहार के पुस्तकालय अध्यक्ष और नियोजित शिक्षक जिनकी संख्या साढ़े तीन लाख से भी ज्यादा है, इनका नए ढंग से पंद्रह प्रतिशत वेतन वृद्धि के साथ है नया वेतन का लाभ फरवरी महीने से मिलना शुरू हो जाएगा। दूसरी बड़ी खबर निकलकर सामने आ रही है सीधी गर्दनीबाग पटना से। एक तरफ जहां गर्दनीबाग पटना में बिहार के पंचायत वार्ड सचिवों के द्वारा अपनी चार सूत्री मांगों को लेकर धरना दिया जा रहा है, वहीं बिहार सरकार के पंचायती राज विभाग ने आदेश निकाल दिया है कि हर वार्डों में पंचायत सचिवों की, वार्ड सचिवों की चयन कर लिया जाए। और उसमें यह भी कहा गया है कि इसमें पुराने भी आ सकते हैं और नए का भी कर सकते हैं, यानी कि वार्ड क्रियान्वयन और प्रबंधन समिति के गठन के साथ वार्ड सचिवों का चयन करने का भी आदेश जारी कर दिया गया। आज विभिन्न अखबारों के पन्नों में इसको प्रमुखता से प्रकाशित भी किया गया है। तो दूसरी ओर बिहार में वार्ड सचिव लगातार अपनी चार सूत्री मांगों को लेकर धरना दिया जा रहा है। आपको बता दें कि चार सूत्री मांगों में इनका पहला मांग, पहले तो ये तीन मांगे थी लेकिन एक मांग बढ़ गया है विभाग के जो फरमान निकला है उसको लेकर। पहला फरमान में जारी किया गया था सरकार का, उसका विरोध किया गया, यानी कि पत्र वापस लेने की मांग की गई है। और दूसरा सम्मानजनक वेतन मानदेय देने की, और तीसरा है अस्थायी करने का, और चौथा है राज्यकर्मी का दर्जा देने का। लेकिन अब देखना यह होगा कि एक तरफ जहां वार्ड सचिव जो हैं पटना के गर्दनीबाग में धरना पर चौथे दिन आज बैठे हुए हैं, क्या होता है यह मजेदार होगी। लेकिन दूसरी खबर यह शिक्षा विभाग से ही निकलकर सामने आ रही है कि आठ हजार तीन सौ छियासी शारीरिक शिक्षा अनुदेशकों की नियुक्ति की अधिसूचना जारी कर दी गई है। पटना के प्रारंभ में राज्य के प्रारंभिक विद्यालयों में शारीरिक शिक्षा एवं स्वास्थ्य अनुदेशक के आठ हजार तीन सौ छियासी पदों पर नियुक्ति के लिए शिक्षा विभाग ने शुक्रवार को अधिसूचना जारी कर दी है। अब जल्द ही इन सभी पदों को लेकर आरक्षण रोस्टर क्लियर होगा, फिर नियुक्ति का शेड्यूल भी जारी कर दिया जाएगा। और इधर बातें कर लेते हैं शिक्षा विभाग से ही जुड़ी, तो छात्रों के लिए एक बड़ी खबर है, मैट्रिक की परीक्षा होना है, यानी कि रजिस्ट्रेशन कराने के बावजूद एक लाख छात्रों ने नहीं भरा है परीक्षा का फॉर्म। यानी कि कोरोना संक्रमण का असर मैट्रिक परीक्षा पर भी इन दिनों देखने के लिए मिल रहा है। इस बार जितने विद्यार्थी ने रजिस्ट्रेशन कराया था उससे एक लाख से अधिक छात्र मैट्रिक परीक्षा में शामिल नहीं होंगे। मैट्रिक परीक्षा 2022 के लिए प्रदेश भर में कुल सत्रह लाख उनचास हजार एक सौ सतासी परीक्षार्थियों ने रजिस्ट्रेशन करवाया था, लेकिन इसमें से सोलह लाख अड़तालीस हजार आठ सौ चौरानवे ने ही परीक्षा फॉर्म भरा है, जबकि बोर्ड द्वारा कई बार परीक्षा फॉर्म भरने की तिथि भी बढ़ाई गई है। यानी कि कुल मिलाकर कहा जा रहा है कि यह कोरोना का असर है। दूसरी बड़ी खबर है, नेशनल फैमिली हेल्थ सर्वे में खुलासा हुआ है, बच्चों में सांस संक्रमण का बढ़ रहा है अब खतरा। सूबे के उनहत्तर प्रतिशत बच्चों को जन्म के दो हफ्ते बाद ही सांस लेने की बीमारी हो जाती है। पाँच साल का आंकड़ा बढ़ा है, यानी कि यह एक गंभीर मुद्दा है।
और दूसरी बात कर दें कि प्रति बोरा साठ रुपये किसानों की जेब से जा रहे हैं, लगेगी 120 करोड़ की चपत। आपको बता दें कि यह खबर को प्रमुखता से छापा गया है किसानों के लिए, किसानों को इससे नुकसान हो रहा है। बोरा की तय कर, तय करने के लागत की अनदेखी हुई है, अब किसानों के 210 करोड़ की चपत लगेगी। यह आकलन गत वर्ष खरीदी खरीद हुई लगभग 35.5 लाख टन धान की मात्रा के आधार पर है। और इधर बता दें कि मुख्यमंत्री का एक बड़ा बयान आना है, बोले हैं मुख्यमंत्री के शराब महिलाएं शराबबंदी अभियान में बढ़ चढ़कर हिस्सा ले। आह्वान किया गया है कि शराबबंदी को लेकर महिलाएं बढ़ चढ़कर हिस्सा ले। मुख्यमंत्री Nitish kumar ने कहा है कि शराबबंदी की मांग महिलाओं की थी, इसे हर हाल में पूर्ण कर किया जाएगा। कहा है कि हाल हाल ए, हाल में पूर्ण रूप से लागू रखा जाएगा। अब भी कुछ लोग गड़बड़ी कर रहे हैं, उन पर भी अंकुश लगाया जा रहा है। उन्होंने महिलाओं का आह्वान किया है कि वे शराबबंदी के अभियान में बढ़ चढ़कर हिस्सा ले। मालूम हो कि मुख्यमंत्री 22 दिसंबर में से समाज सुधार यात्रा पर निकल रहे हैं, जिससे जिसके केंद्र बिंदु में शराबबंदी अभियान रहेगा। और इधर एक बड़ी खबर युवाओं के लिए निकल कर आ रही है कि 5 लाख अनुदान और 5 लाख रुपए होगा लोन, यानी कि सोलह हजार युवाओं को दस दस लाख का लोन मंजूर मुख्यमंत्री उद्यमी योजना के तहत। बिहार के सोलह हजार युवाओं को अपना उद्यम शुरू करने के लिए राज्य सरकार दस दस लाख रुपए देगी। इसमें से पाँच लाख रुपए अनुदान के रूप में होंगे, पाँच लाख रुपए लोन होंगे। मुख्यमंत्री उद्यमी योजनाओं के तहत इनका चयन किया गया है। उद्योग मंत्री शाहनवाज हुसैन ने शुक्रवार को आयडा भवन में चुने गए लाभुकों की सूची जारी कर दी है। और बैंक हड़ताल से जनजीवन हुआ प्रभावित। बैंक हड़ताल से बीस हजार करोड़ का कारोबार प्रभावित हुआ है। कर्मियों को बधाई भी दी गई है। सीपीएम के राज्य सचिव अवधेश कुमार ने निजीकरण के खिलाफ राष्ट्रव्यापी हड़ताल की सफलता के लिए बैंक कर्मियों को बधाई दी गई है। कहा है कि केंद्र सरकार द्वारा बैंक निजीकरण के लिए प्रस्तावित कानून को संसद में पेश किए जाने की सरकारी मंशा एवं दो राष्ट्रीयकृत बैंकों के तत्काल निजीकरण करने के तरफ बढ़ाए जाने वाले कदम देश के वित्तीय प्रबंधन न सिर्फ आत्मघाती है, बल्कि बैंक में आम जनों की जमा पूंजी को पूंजीपतियों के हाथों में सौंपने की साजिश है। यानी कि कह सकते हैं कि बैंक कर्मी जो हैं संगठन संयुक्त मंच के द्वारा बैंक कर्मी संगठनों के संयुक्त मंच United Forum of Bank Union के आह्वान पर देश के 10 लाख बैंक कर्मी दूसरे दिन शुक्रवार को भी हड़ताल पर रहे हैं और आज तीसरे दिन भी जारी है। दो दिनों की बैंक हड़ताल से करीब बीस हजार करोड़ का आर्थिक कारोबार प्रभावित हुआ है। सरकार कोर्ट में सही तथ्यों की जानकारी दे हाईकोर्ट। राज्य के सरकारी अस्पतालों में कार्यरत अधिकारी कर्मचारी अस्पताल में उपलब्ध सुविधाओं के बारे में सही और पूरा ब्यौरा देने के लिए चार सदस्यों की टीम का गठन किया है। बिहार राज्य स्वास्थ्य सेवा समिति के कार्यपालक अधिकारी संजय कुमार की अध्यक्षता में टीम बनाई गई है। और इधर मनीरंजन ने मॉल में दो समेत पांच दुकानें खरीदी। यानी भ्रष्टाचार के खिलाफ जारी कार्रवाई के तहत शुक्रवार को विशेष निगरानी इकाई ने समस्तीपुर के सब रजिस्ट्रार मणि रंजन ने के तीन ठिकानों पर छापेमारी की। इसमें पता चला कि मणि रंजन ने मुजफ्फरपुर के पारस मॉल में 22 लाख रुपए में दो दुकानें खरीद रखी है। और इधर मत्स्य योजनाओं की निगरानी के लिए कमेटी बनी और जवाबदेही तय किया गया, निर्देश जारी किया गया। डीएम के अध्यक्षता में जिला एवं एसडीओ की अध्यक्षता में प्रखंड में निगरानी कमेटी गठित की गई है। मछली पालन और इसके विकास योजनाओं की मॉनिटरिंग और कठिनाइयों को दूर करेगी यह कमेटी। और आपको बता दें, बैंक हड़ताल का माले ने माले ने किया है समर्थन। और वनवासी कल्याण आश्रम का स्थापना दिवस कल। और राज्य स्तरीय स्क्वैश प्रतियोगिता तेईस से शैलेश कुमार सिवान के नए एसपी बने। और इधर बता दें, तीन आतंकियों को उम्र कैद, पांच को दस दस लाख दस दस साल की सजा। बोधगया बम ब्लास्ट की है घट बातें, सजा के बिंदु पर सुनवाई के बाद एनआईए कोर्ट ने सुनाई सजा। आठ दोषियों ने कबूल किया था गुनाह, एक पर चलेगा अलग ट्रायल। मोदी को भूटान का सर्वोच्च नागरिक सम्मान गौरव प्राप्त हुआ है। चुनाव सुधार और विवाह से जुड़ा बिल अगले हफ्ते लाया जाएगा, मतदाता सूची आधार से जुड़ेगी। मेटा ने जासूसी करने वाले सात कंपनियों को किया ब्लॉक। और इधर कोरोना अब भी अबूझ पहेली बनी हुई है। आपको बता दें दूसरी बड़ी खबर कि कमला नदी पर बराज का निर्माण शुरू हुआ है। मुख्यमंत्री की सौगात है। मिथिलांचल को बाढ़ से निजात दिलाने की 731 करोड़ की परियोजना का हुआ है शिलान्यास। सब रजिस्ट्रार के ठिकानों से 60 लाख रुपए नगद हुआ बरामद। और बता दें कि कमला नदी पर बराज के निर्माण शुरू होने से 2023 के मानसून से पहले पूरा होगा नदी पर बन रहे बराज का निर्माण। सात प्रखंडों की उनतीस हजार हेक्टेयर जमीन की सिंचाई होगी इससे। मुख्यमंत्री ने किया लोगों को संबोधित। अरबी फारसी विश्वविद्यालय के कुलपति ने दिया इस्तीफा, सीएम को भी लिखा था पत्र। एनटीएसई की परीक्षा हुआ स्थगित। ओमिक्रॉन ने भारत की चिंता और बढ़ा दी है। लगातार भारत में ओमिक्रॉन का मरीजों का संक्रमण की सूचना प्राप्त हो रही है। और इधर हम आपको बता दें कि बिहार में इन दिनों ठंड लगातार बढ़ रहे हैं और दो चार दिन में और ठंड बढ़ने की आशंका जताई जा रही है। तो हमारे साथ आप जुड़े रहे और देखते रहे अपना प्यारा चैनल मगध संवाद। फिर मिलते हैं कल नई खबरों के साथ, हर छोटी बड़ी खबरों के साथ। तो फिलहाल दीजिए हमें इजाजत, फिर मिलते हैं अगले वीडियो में। तब तक के लिए इजाजत, धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।